आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ है Students, तो आज जो Question में यहां पर solve करने जा रहा हूँ उस Question में हमसे क्या पूछा गया है मुझे यहां पर Pressure दे रखा है Air का एक Constant Volume Gas Thermometer में तो यहां पर जो Thermometer हम यूज़ करने वाले वो हम यहां पर ध्यान रखेंगे कि वो एक Constant Volume Thermometer है तो Constant Volume Thermometer मुझे given है तो उसमें Pressure मुझे यहां पर दे रखा है 0.8 Meter तो 0.8 Meter मुझे मुझे दिया होगा किसी Mercury Column या ऐसी किसी Liquid के Column का तो 0.8 Meter मुझे Column की Length दे हुए Pressure की कभ 0 Degree Celsius पे और यही Length हो जाती है 1.093 Meter कभ 100 Degree Celsius पे तो यह data मुझे यहां पर given है तो question बूचता है कि जब इस Thermometer को मैं यहां पर एक Hot बात कंतर लेकर जाता हूँ तब मुझे Pressure की Leading देता है 1 Meter तो मुझे बताना है कि उस समय इसका Temperature कितना रहा होगा तो अगर इसको मैं यहां पर solve करूँ तो मेरे पास यह constant volume thermometer है तो volume मेरे पास क्या है volume मेरे पास constant है तो P और T में मेरे पास यहां पर relation जो आएगा वो कैसा आएगा directly proportional अगर मैं ideal gas equation से देखता हूँ तो अगर मेरे पास volume constant हो जाए तो मेरे पास P is proportional to T हो जाएगा यानि कि linear relationship मुझे यहां पर देखने को मिलेगी तो अगर linear relationship मुझे यहां पर मिल रही है तो अब जो दो pressure दे रखें और दो temperature दे रखें तो मेरे पास यहां पर अगर मैं इसको P1 कहूँ इसको P2 कहूँ इसको T1 कहूँ और इसको T2 कहूँ तो एक तरह से मैं यहां पर देखूँ तो मेरे पास P2-P1 जो होगा जो यह difference मेरे पास होगा और इसका मेरे साथ temperature का अगर मैं ratio ले लूँ तो T2-T1 तो बिसिकल मेरे पास जो temperature scale बनेगी यहां पर किसकी बात कर रहा हूँ यह concept हमने यहां पर यूज कर लिया स्केल का coefficient यहां पर मैंने निकाल लिया है P और T का ratio जो मुझे चेंज इन प्रेशर पर unit temperature यहां से मुझे बता देगा तो इस coefficient की value कितनी आएगी मेरे पास तो जो मेरे पास coefficient मैंने alpha assume कर रहा है तो कितना आजाएगा 1.093-0.8 upon 100 तो basically coefficient मुझे और कुछ नहीं बता रहा है बस इतना बता रहा है कि कितना pressure में change आएगा अगर मैं temperature को 1 degree से increase करता हूँ यानि change in pressure per unit degree और यही तो हमको चाहिए तो इसकी value मेरे पास यहां पर कितनी आजाएगी इसकी value मेरे पास आजाएगी वह आएगी बस इस बार P2 और V2 मैं इन दोनों को लूँगा ठीक है तो यहां पर clearly सी बात है मेरे पास मेरे पास P2 कितना है 1 meter हो गया P1 कितना था 0.8 meter ठीक है अब मैंने T2 को किसे replace कर दिया इस unknown T से और T1 को मैंने T1 ही रहन दिया तो यह मेरे पास है 0 तो यहां पर degrees Celsius में मेरे पास answer आएगा इसका ध्यान दखेंगे और यह मेरे पास होगा अलफा क्योंकि अलफा मेरे पास किया है पूरी scale की एक property है यह scale का coefficient है तो scale के उपर मैं कोई भी ratio ले लूँ यह हमेशा constant ही रहेगा तब ही तो मैंने समसे वहले इसको define किया था यहां पर तो यहां पर मैंने coefficient वही यूज कर लिया यह होगा 0.00293 तो यहां से temperature की value मेरे पास आ जाएगी simply यह कितना होगा 0.2 0.2 0.00293 तो अगर मैं इसको यहां पर solve कर लेता हूं तो solve करके जो value मेरे पास यहां पर आ जाती है वह आ जाएगी 68.26 degree celsius तो 68.26 degree celsius मेरे पास आ चुक है उस water bath का temperature जो मुझे question में यहां पर unknown दिया था और उसका temperature हम यहां पर निकाल चुक है तो यह जो value है मेरे पास 68.26 degree celsius यही उस water bath का अस्टी temperature की value हो जाएगी और हुमारे question का answer भी यही हो जाएगा Classics to 12 से लेके need IIT जे ही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 पर